आप सफलता से केवल उतना ही दूर है जितना कि आप कड़ी मेहनत से। यदि किसी काम को करने में डर लगने लगे तो याद रखना, यह डर संकेत है कि आपका काम वाकई में बहादुरी से भरा है। और अगर केवल इसलिए आपने अपने सपनों के पीछे भागना बंद कर दिया है क्योंकि कुछ लोगों को लगता है कि आप इसे नहीं कर पाओगे, तो वास्तव में यह आपका सपना है ही नहीं। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। साथ ही आपको बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं navratri व्रत क्या है, कैसे करना चाहिए। वेद बोधित अग्निहोत्रादि कर्म, शास्त्र विहित नियम आदि अथवा साधारण एवं असाधारण धर्म को ही व्रत कहते हैं। अतः जिस कर्म द्वारा ईश्वर का सानिध्य होता है वही व्रत है। प्राय उपवास शब्द भी व्रत का ही पर्यायवाची माना जाता है। अब प्रश्न उठता है कि साधना क्या है। साधना शब्द धातु से बना है जिसका अर्थ है प्रयत्न करना, एफर्ट करना, प्रयास करना, अभ्यास करना। अतः साधना वह है जिससे अभिष्ट फल की प्राप्ति हो। यह शक्ति अथवा महाशक्ति की प्राप्ति का साधन है। साधक वह है जो साधना और अभ्यास करता है, प्रैक्टिस करता है। साध्य वह है जो साधना के द्वारा प्राप्त होता है। सिद्धि का अर्थ है शक्ति अथवा पूर्णता। साधना में पूजा स्थान कैसा होना चाहिए? दुर्गा पूजा के लिए घर में ही एकांत कमरे में लकड़ी की चौकी पर लाल रेशमी आसन बिछा करके, कपड़ा बिछा करके यंत्र या मूर्ति वहां स्थापित करना चाहिए और उसको ही पूजा स्थान बना लेना चाहिए। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि पूजा कक्ष साफ सुथरा, प्रदूषण रहित, शोरगुल से दूर, किचन और शयन कक्ष से अलग होना चाहिए ताकि साधना में किसी प्रकार का व्यवधान न हो। साधना के लिए माला, शिव और शक्ति की उपासना के लिए रुद्राक्ष की माला का उपाय या प्रयोग कर सकते हैं। यों पूर्ण माला में 108 दाने होते हैं, लेकिन 54 या 27 दानों की माला का भी प्रयोग उपयोग कर सकते हैं। अब जो उपासना करने वाला है, जो साधना करने वाला है, उसके लिए आसन कैसा होना चाहिए कि दुर्गा की साधना में लाल रंग के आसन का आपको प्रयोग करना चाहिए। लाल रंग का ऊनी आसन हो तो और ज़्यादा बेटर है। साधना के पश्चात आसन को प्रणाम करके उसे लपेट करके सुरक्षित ढंग से रख देना चाहिए। अब जो पूजा पाठ करेगा, उपासना करेगा, उसकी वेशभूषा कैसी होनी चाहिए? वैसे तो आप जो चाहें वो कपड़े पहन सकते हैं, किंतु जिस समय आप आसन पर बैठ करके साधना करने वाले हो उस समय आपको लाल धोती या पीताम्बर, लाल अंगोछा अर्थात उपवस्त्र, और यदि सर्दी हो तो लाल कंबल या शॉल ओढ़ लेनी चाहिए। वेशभूषा ऐसी होनी चाहिए जिससे आप आराम से बैठ करके पूजा पाठ भी कर सकें और आप मौसम की मार से भी बचे रहें। अब बात करते हैं साधना की सामग्री की। तो साधना में, पूजा में, उपासना में आपको पूजा के बर्तन, अगरबत्ती, धूप, आरती, दुर्गा सप्तशती की पुस्तक, कपूर, रुई, दीपक, मिट्टी का कुल्हड़ और नारियल, साथ में कलश, माचिस, पंचमेवा, पंच पल्लव अर्थात आम, जामुन, पाकर, पीपल या वट वृक्ष के जो भी आपको पत्ते मिल जाएं वो आपको यहाँ अरेंज करने हैं। फिर पुष्प की माला, गुड़हल के पुष्प जिसे जवा या जवा पुष्प भी कहते हैं, माँ दुर्गा को विशेष रूप से प्रिय है। लाल कनेर भी उनको प्रिय है और कमल पुष्प मिले तो नित्य चढ़ाना चाहिए, उससे श्रेष्ठ क्या हो सकता है। अब जो उपासना करेंगे उनके लिए भी कुछ नियम है, जैसे ब्रह्मचर्य का पालन, पवित्र रहें, भूमि पर शयन करें, शौच के बाद में स्नान या वस्त्र बदलना आवश्यक है, मूत्र त्याग के बाद में हाथ पैर धोना आवश्यक है, कुछ भी खाने के बाद में मुंह साफ करके जाप के लिए बैठना चाहिए और आसन पर बैठ करके कुछ भी खाएं नहीं, केवल जल ही पी सकते हैं। रजस्वला स्त्री का पूजा कक्ष में आना, स्पर्श करना, उसके हाथ से सामग्री लेना भी वर्जित है। व्रत में दूध, फल या फलों का रस ले सकते हैं। अब जिस दिन स्थापना हो, स्थापना के दिन शुभ मुहूर्त में दुर्गा की स्थापना करें, कलश स्थापना करें, घट स्थापना करें और उस दिन से पूजन आरंभ कर लें। तो सबसे पहले दुर्गा पूजा में navratri में कलश की स्थापना होती है। navratri स्थापना के दिन पूजा स्थान पर कलश स्थापन भी किया जाता है। यदि आप विधिवत कर सकते हैं तो आपको कलश स्थापन करना चाहिए। आप चाहें तो किसी विद्वान पंडित से पूजन करवा सकते हैं या उनसे भी कलश की स्थापना करवा सकते हैं। अखंड दीप, पूजा स्थान पर देवी की दाहिनी ओर अखंड दीप स्थापित करना चाहिए। दीपक स्थापित करने में पूर्णतया सावधानी रखनी चाहिए। नित्य पूजन, अब दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, चाहे प्रतिदिन पूरी पुस्तक पढ़ें और चाहे रोज एक या दो अध्याय पढ़ करके पुस्तक को नौ दिन में संपूर्ण करें, पूरी कर दें। हवन की बात करें तो नवरात्र व्रत और उपासना के पश्चात अष्टमी की रात्रि में अथवा नवमी के दिन प्रातः हवन कुंड बना करके हवन करें। यदि आप विवाहित हैं तो पति पत्नी साथ साथ हवन करें। विसर्जनम, पूजा के अंतिम दिन लक्ष्मी, कुबेर और इष्ट देवी के अतिरिक्त अन्य देवी देवताओं को अपने स्थान पर या अपने अपने गंतव्य पर गमन करने की प्रार्थना की जाती है। फिर किया जाता है व्रत पारण। navratri की समाप्ति पर व्रत रखने वाले लोग अन्न ग्रहण करते हैं, यही वास्तव में पारण कहलाता है। अर्थात व्रत समाप्त होकर के जिस दिन से आप नॉर्मल खाना पीना आरंभ कर देते हैं, यही व्रत की समाप्ति अर्थात पारण कहलाया जाता है। तो मैं आशा करता हूँ, कामना करता हूँ कि आप इस वर्ष इस navratri पर व्रत रखें, अपने घर में स्थापना करें, अपने घर में पूजा पाठ करें और घर को, को अध्यात्म में बना दें और वही पूजा पूरे परिवार के साथ में, और जो घर में छोटे-छोटे बच्चे हैं उनके साथ में तो जरूर बैठें। यही समय है उन्हें सही संस्कार देने का या उनको संस्कारों से परिचित करवाने का। आपकी ये navratri सिद्ध हो, आपकी कामनाओं को पूर्ण करने वाली हो, आपको माता का आशीर्वाद मिले, उनकी कृपा प्राप्त हो और वो आपके अंदर के जो मनुष्यत्व है उसको जागृत कर पाए, यही मैं कामना करता हूँ। मैं कामना करता हूँ कि आप स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, प्रसन्न रहें, अपना और अपने परिवार का, घर के छोटे छोटे बच्चों का और घर के बुजुर्गों का विशेष ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, प्रणाम, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, माँ जगदम्बा आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।